Hi guys, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आप सबके साथ रिव्यू करने जा रही हूँ ये Hilary Rhoda की the book of makeup eye shadow palette. Basically ये आई शेडो कम फेस पैलेट भी है। इसमें जो मेरा शेड है वो है ज़ीरो टू। एक बार मैं ऑलरेडी इसका रिव्यू शेयर कर चुकी हूँ, बट उस उस रिव्यू में मैंने स्वॉचेस नहीं दिखाए थे एंड eyelook भी क्रिएट करके नहीं दिखाया था। काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं ऐसा एक वीडियो बनाऊँ जिसमें इसके साथ eyelook क्रिएट करूँ। सो, ऐसी दिखती है ये पैलेट एंड आज मैं आपको eyeshadows के swatches यहाँ पे दिखाऊंगी। दूसरा जो साइड है उसके swatches ऑलरेडी आपको मेरी प्रीवियस वीडियो में मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे आपको छः शेड्स Lipsticks के मिल जाते हैं, दो blush शेड्स हैं एंड um, दो यहाँ पे पाउडर शेड्स हैं, आप फेस सेटिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं एंड ये highlighter शेड्स हैं। ये सारे swatches प्रीवियस वीडियो में हैं, आप यहाँ पे आई बटन पे देख सकते हैं उनको। आज मैं आपको आई शेडो के swatches दिखा रही हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। ये जो पहला शेड है ये बहुत ही एक वाइट कलर का बोन कलर है बेसिकली, जिससे कि आप अपना कंसीलर जब आप आईलिड पे लगाते हैं तो उसको सेट करने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Then ये सेकंड है, ये क्रीमी शेड है, थोड़ा सा ये मतलब क्रीम कलर का शेड है, क्रीमी नहीं है एंड uh, इसकी पिगमेंटेशन ठीक ठाक ही है। अब ये आते हैं, ये जो थर्ड वाला शेड है ये एज अ highlighter भी आप यूज़ कर सकते हैं। इनकेस अगर पैलेट में से बाकी दो हाईलाइटर्स के शेड आपको ना सूट हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Very pigmented and beautiful I would say. फिर ये एक पीची सा एक शिमरी शेड है एंड आप देख सकते हैं कैसा दिखता है ये। अब बाकी शेड्स मैं एक एक करके आपको स्वॉच करके दिखाती जाऊंगी। ये जो ग्रीन शेड है ये शिमरी है और इतना कुछ पिगमेंटेड ज़्यादा नहीं लगा मुझे। ये ब्लू शेड भी इट्स काइंड ऑफ ओके, बहुत अच्छी पिगमेंटेशन नहीं है इसकी। एंड अब आते हैं इस ग्रीन शेड पे। ये थोड़ा सा डार्क है पहले वाले ग्रीन के मुकाबले, बट आप देख सकते हैं तीन चार बार लगाने के बाद कुछ पिगमेंटेशन दिखती है। सो आपको you will have a tough time. अब आते हैं ये जो थोड़ा डार्क ग्रीन है, ये इसका कलर बहुत अच्छा लगा, पिगमेंटेशन भी बहुत अच्छी है, बहुत ही स्मूथ था लगने में। This is absolutely a wonderful colour, मुझे पसंद आता है ये कलर बहुत ज़्यादा। अब ये ब्लू वाला शेड ये भी ठीक ठाक पिगमेंटेड है। एक चीज़ इस आई शेडो की खास पैलेट की खास बात यह है कि इसमें बहुत ज़्यादा फॉल आउट नहीं है। अ, ये वाला पर्पल शेड आप देख सकते हैं, थोड़ा सा चौकी है बट ओके आई थिंक मैं वर्क कर सकती हूँ इसके साथ। ये ब्लू शेड है, इतना पिगमेंटेड नहीं है। अब आते हैं इस डार्क पर्पल शेड पे, इसकी पिगमेंटेशन भी बहुत अच्छी लगी मुझको। बेसिकली यहाँ जो थोड़े से ज़्यादा जिनमें शिमर है, जिन शेड्स में, वो काफ़ी अच्छे से पिगमेंटेड है। और ये वाला गोल्ड कलर भी आप देख सकते हैं। फिर आते हैं ब्रॉन्ज कलर पे, ये भी बहुत अच्छे से पिगमेंटेड है। इस पैलेट में मैट शेड्स जो हैं वो सिर्फ चार दिए हुए हैं।
ये वाला जो शेड है ये ग्रे कलर है, you can see absolutely wonderful. हाँ, तो मैं कह रही थी कि ये मैट शेड्स जो है सिर्फ चार ही हैं एंड ये जो ब्राउन वाला शेड है ये मैट है। पिगमेंटेशन uh, कम है बट स्टिल आप इसको एज अ ट्रांजिशन यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं ये रेड शेड पे। This is wow, this is beautiful, बहुत ही अच्छे से पिगमेंटेड है एंड मैंने इसको इसको भी यूज़ किया है आज eyelook क्रिएट करने के लिए। ये जो पिंक शेड है ये भी मैट है बट इसकी पिगमेंटेशन कुछ खास नहीं है इतनी। देन पीची वाला जो ये शेड है, ये जो लास्ट में अब बच गया है, पीच शेड भी अच्छा खासा पिगमेंटेड है। पर्पल वाला जो है इतना अच्छे से पिगमेंटेड नहीं है, आप देख सकते हैं स्वॉच इसका दो तीन बार लेने के बाद ही मिला है। ओवरऑल आई वुड से कि eyeshadows अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं अगर आपको यूज़ करना आता है बेसिकली eyeshadows को। एंड फॉल आउट नहीं है, किक बैक भी नहीं है पैन में and very very smooth to touch apart from कुछ कलर्स जो कि कम पिगमेंटेड हैं। eyelook से शुरू करते हैं। मैंने ये ब्राउन वाला शेड लिया है, जैसा मैंने बोला मैट शेड है तो ट्रांजिशन के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं, क्रीज लाइन को डिफाइन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सो मैं भी इसको अपनी क्रीज पे लगा रही हूँ एंड डेप्थ और डेफिनेशन देने के लिए इस ब्राउन वाले शेड को एक शेडो ब्रश की हेल्प से लेके लगा रही हूँ। अब ये पिंक वाला जो blush शेड है इसको लेके मैं जो भी ब्राउन लगाया था शेड मैंने उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि बहुत ही स्मूथ लगे, सॉफ्ट लगे मेरा जो eyelook है वो। अब पूरा जो ये ब्राउन शेडो था वो पूरी आईलिड पे लगा दिया था मैंने, लेकिन एंड में मैंने सोचा कि चलो cut crease लुक करते हैं, सो इसलिए मैंने माइसेलर वाटर को एक कॉटन बड पे लेकर क्लीन कर लिया एंड आप देख सकते हैं पूरा ही कलर मैंने ब्राउन वाला हटा लिया अपने आईलिड से। अब कंसीलर को कंसीलर को यूज़ करके मैं यहाँ पे cut crease लुक अचीव कर रही हूँ। एंड अब ये पिंक और ये रेड वाला शेड लेके मैं अच्छे से आउटर वी पे लगा लूँगी क्योंकि मैं थोड़ा सा रेडिश सा लुक चाहती थी, सो इसलिए मैंने रेड कलर को चूज़ किया। रेड आपने देखा था स्वॉच में कितना ज़्यादा पिगमेंटेड था वो। एंड अब ये गोल्डन शेड लूँगी मैं एक फ्लैट ब्रश पे और उसको जहाँ पे भी मैंने कंसीलर लगाया था वहाँ पे अच्छे से लगा लूँगी। uh, मैंने बीच में फिंगर्स का भी यूज़ किया था क्योंकि ब्रश से मुझे लगा पिगमेंटेशन इतनी अच्छी नहीं आ रही है। एंड आप देख सकते हैं फिनिश लुक कैसा है। अब ये पिंक शेड लेके अपने लैश लाइन पे, लोअर लैश लाइन पे मैं स्मोक आउट कर लूँगी अच्छे से। एंड देन ये लाइट शिमरी शेड लेकर मैं इनर कॉर्नर पे हाईलाइट कर लूँगी एंड ब्राउ बोन पे भी इसी को ही लगा लूँगी। काजल ले रही हूँ एंड लो वाटर लाइन पे काजल लगा रही हूँ। एंड देन एक लैक्मे लाइनर को लेके मैं यहाँ पे एक सिंपल सा विंग आई लाइनर ड्रॉ कर लूँगी।
अब जो मैंने काजल लगाया था मैं उसको स्मच कर लेती हूँ। इससे बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही स्मोकी सा, सॉफ्ट स्मोकी सा एक लुक आता है। टाइम फॉर लैशेस, तो मैंने कर्ल कर लिए lashes and using the L'Oreal mascara मैं मस्कारा लगा लेती हूँ। फॉल्सीज मैंने ऑफ कैमरा लगा लिए हैं and here is the final look. Do let me know अगर आप और भी पैलेट्स में से ऐसे ही क्विक सिंपल ट्यूटोरियल्स देखना चाहते हैं, लाइक स्वॉचेस एंड ट्यूटोरियल्स। ऐसे मैं बहुत सारे वीडियोस लेके आऊँगी एंड ऑलरेडी मैंने अपना आई शेडो पैलेट कलेक्शन भी शेयर किया है। सो do let me know अगर आपको ये लुक अच्छा लगा and I will see you next time. Bye.